इसके पहले हम लोगों ने पेज नंबर पाँच तक पढ़ लिया था और फिर मैं बार बार बताऊंगा, ये सीरीज आपको पूरे क्रम से मिलती जाएगी और यह पर्यावरण के लिए सबसे बेस्ट नोट में से एक है। पूरे प्रदेश में जो भी नोट्स देखा होगा आपने, उससे बेहतर आपको नोट्स नहीं मिलेगी। इसमें संपूर्ण पर्यावरण नए पाठ्यक्रम पर सम्मिलित किया गया है। तो चलिए एक एक करके आगे हम लोग पढ़ते हैं और यह क्विक रिवीजन के लिए सबसे बेस्ट है। और चलिए पहले देखते हैं, ये पेज नंबर छः है। तो हमने ये देखा कि पर्यावरण संबंधित प्रमुख नीतियां, सम्मेलन और अधिनियम। तो आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वह है पर्यावरण संबंधित प्रमुख नीतियां, सम्मेलन और अधिनियम। प्रायः यूपी टेट में देखा जाए तो यहाँ से भी सबसे ज़्यादा प्रश्न आते हैं। देखिए करके इनको भी पढ़ लेते हैं हम लोग। यहाँ पे सबसे पहले आता है वन अधिकार अधिनियम। क्या आता है? वन अधिकार अधिनियम। यह कब आया? वन अधिकार अधिनियम 2006 में। कब आया? वन अधिकार अधिनियम 2006। फिर आगे देखते हैं हम लोग, फैक्ट्री अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट तो नहीं था लेकिन फिर भी फैक्ट्री अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस में आया। फिर आगे देखेंगे प्रथम वन नीति उन्नीस सौ बावन, मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रथम वन नीति उन्नीस सौ बावन में आई थी। तो याद रखिएगा प्रथम वन नीति कब आई थी? 1952 में आई थी। फिर प्रथम संशोधित नई वन नीति कब आई थी? 1988 में। यह भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, यह पूछा जा चुका है। प्रथम संशोधित वन नीति कब आई थी? तो प्रथम संशोधित जो वन नीति आई थी वह आई थी आपकी 1988 में, 1988 में आई थी। फिर हम लोग आगे देखते हैं वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में, यह भी पूछा जा चुका है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब आया था? 1972 मन उन्नीस सौ बहत्तर में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम आया था। फिर देखते हैं प्रथम पर्यावरण सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। प्रथम पर्यावरण सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में। कहाँ हुआ था? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में हुआ था। ठीक है, कहाँ हुआ था? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में हुआ था। कहाँ पे? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में हुआ था। आगे देखते हैं, एक छोटा सा प्रश्न हम पूछेंगे यहाँ से, उसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। प्रत्येक वर्ष पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो इसको विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाने की पहल कब से प्रारंभ की गई है? इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। दूसरा प्रश्न यहाँ से बनेगा कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की जो प्रथा या जो वर्ष प्रारंभ हुआ वो किस अधिनियम के बाद से यह प्रारंभ किया गया, उसका भी जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। ठीक है, फिर हम लोग आगे देखते हैं जल प्रदूषण अधिनियम। तो जो जल प्रदूषण अधिनियम है उन्नीस सौ चौहत्तर में है। जल प्रदूषण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी फोर में है। फिर हम आगे देखेंगे वायु प्रदूषण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी, वायु प्रदूषण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी, फिर जल चौहत्तर और वायु उन्नीस सौ इक्यासी।
वन संरक्षण अधिनियम 1980 है, ध्यान दीजिएगा, वन संरक्षण अधिनियम 1980 है, जबकि संशोधित वन नीति 1988 है और प्रथम वन नीति जो थी वो कब थी? उन्नीस सौ बावन। ये सब ऐसे प्रश्न है जहाँ पे आपको उलझाया जा सकता है, लेकिन आप लोग उलझिएगा मत, एक बार इसे सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लीजिएगा ताकि भविष्य में आपको दिक्कत ना हो। फिर हम आगे देखेंगे पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, ये भी जानते रहिएगा, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में आया था, जहाँ पे धारा टू के अनुसार पर्यावरण को चार प्रमुख भागों में बांटा गया है, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल और जैवमंडल। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग राष्ट्रीय गंगा नदी कार्य योजना, ये हमने पढ़ाया है, फिर भी एक बार देख लीजिएगा। राष्ट्रीय गंगा नदी कार्य योजना, राष्ट्रीय गंगा नदी कार्य योजना। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग। फिर राष्ट्रीय जल नीति, राष्ट्रीय जल नीति कब आई थी? उन्नीस सौ सत्तासी में। गंगा नदी कार्य योजना पचासी में, राष्ट्रीय जल नीति उन्नीस सौ सत्तासी में, नाइनटीन एट्टी सेवन में। फिर आगे देखते हैं हम लोग मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ये प्रश्न, पूछा प्रश्न है आपके लिए। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध ओजोन परत संरक्षण से, किससे है? ओजोन परत संरक्षण से है, जो कनाडा में हुआ था 1987, उन्नीस सौ सत्तासी, कहाँ पे? कनाडा में। ठीक है, कौन सा था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, कौन सा था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। याद रखिएगा आप लोग, क्योंकि आपके परीक्षा के लिए ये भी महत्वपूर्ण है। फिर हम आगे देखते हैं प्रथम पृथ्वी सम्मेलन, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन रियो डी जेनेरियो में हुआ था, जो ब्राजील में है। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में प्रथम पृथ्वी सम्मेलन। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? उन्नीस सौ, सॉरी, एजेंडा 21, एजेंडा 21 कब हुआ था? 1992 में, सॉरी, एजेंडा 21 का प्रथम सम्मेलन 1992 में हुआ था। आगे देखते हैं Kyoto protocol Japan, Kyoto protocol Japan कब? उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन मोस्ट इंपॉर्टेंट, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका 2002 में, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में है जो 2002 में हुआ था। आगे हम लोग देखेंगे, ये भी पूछा प्रश्न है, सूचना का अधिकार अधिनियम कब आया था? तो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 में आया था। तो आप बताइएगा कितने अक्टूबर को या किस तिथि को सूचना का अधिकार अधिनियम दो आया था? तो 2005 तो सन हो गया, तिथि आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। शिक्षा का अधिकार अधिनियम R T E right to education 2009 में आया था और इस बार सुपर टेट में पूछा हुआ प्रश्न है, इसलिए इसे एक बार आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कब आया था? 2009 में आया था।
फिर देखते हैं रामसर सम्मेलन, मोस्ट इंपॉर्टेंट, रामसर सम्मेलन आर्द्र भूमि से संबंध है इसका। रामसर सम्मेलन का संबंध जो है आर्द्र भूमि से है, जो 1971 में कहाँ हुआ था? ईरान में हुआ था। 1971 में ईरान में हुआ था। फिर हम आगे देखेंगे प्रथम, अभी हमने ऊपर प्रश्न पूछा था, प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस मनाए जाने की, प्रथम पर्यावरण दिवस मनाए जाने की निर्णय 5 जून 1972 को लिया गया था। प्रथम पर्यावरण सम्मेलन 1972 में, प्रथम पर्यावरण सम्मेलन जो 1972 में हुआ था, वहाँ पे निर्णय लिया गया था कि प्रत्येक 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। दूसरा प्रश्न उठता है, किस वर्ष पहली बार 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था? तो वह तिथि थी 5 जून 1973 को पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। ठीक है, आगे देखते हैं। इसके बाद महत्वपूर्ण चीज़ें इंपॉर्टेंट शुरू हो जाता है, जहाँ पे पहला आपको यहाँ मिलेगा नल सरोवर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? गुजरात में है। नल सरोवर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे आपका? गुजरात में है। कहाँ पे है? गुजरात में है। ठीक है, इसके बाद आ, अगले पेज को भी पढ़ लेते हैं, क्योंकि यह दोनों पेज आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक बार आप वीडियो देख रहे हैं तो अलग-अलग पेज के बनाने में थोड़ी समस्या हो सकती है, तो एक साथ हम बना देते हैं दोनों पेज का। इस वीडियो को आप देखिएगा तथा साथ ही साथ इसे अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि यह आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो में से एक है, क्योंकि यहाँ पे संपूर्ण पर्यावरण आपको एक ही वीडियो में उपलब्ध हो जाएगा, और एक ही क्या इस वीडियो के सीरीज में। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर दिया गया है दुर्गेश सर। अच्छा एक बात और, इसकी पीडीएफ आपको प्राप्त कैसे होगी? आप टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, अगर टेलीग्राम आपके पास पहले से है तो वहाँ पे सर्च में जाइएगा, दुर्गेश सर सर्च करिएगा बिना स्पेस दिए। क्या सर्च करिएगा? दुर्गेश सर सर्च करिएगा बिना स्पेस दिए। जैसे आप दुर्गेश सर सर्च करेंगे E-Learning With Durgesh आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर दिए गए नंबर पे online class, notes, video lecture, PDF, अन्य चीज़ों के लिए आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे यहाँ से ऑनलाइन क्लास भी उपलब्ध है, क्रैश कोर्स उपलब्ध है, सभी प्रकार के नोट्स उपलब्ध है। हमारी संस्था जौनपुर में, वाराणसी में इस समय प्रारंभ है, चल रही है। TET, CTET, UPTET, SuperTET classes हमारे यहाँ उपलब्ध है। यदि आपको लगता है कि ऑफलाइन आके पढ़ना चाहिए तो आपका मोस्ट वेलकम है। घर बैठे पढ़ना चाहते हैं तो घर बैठे नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं, क्लास भी ले सकते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध हैं। आगे देखते हैं हम लोग, ये पेज नंबर सेवन है, इसी क्रम में हम लोग पेज नंबर सेवन भी पढ़ लेते हैं। प्रसिद्ध से यहाँ पे क्या ऐसे प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य और पक्षी विहार को पढ़ लेते हैं, जहाँ से प्रतिवर्ष प्रश्न आते हैं और सबसे ज़्यादा प्रश्न आने की उम्मीद रहती है, उनको भी हम एक एक करके क्रम से पढ़ लेते हैं। तो आइए देखते हैं, पहला है साइबेरियन सारस प्रजनन के लिए। साइबेरियन सारस प्रजनन के लिए केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है? भरतपुर में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ये राजस्थान में है। क्या है? साइबेरियन सारस के प्रजनन के लिए कहाँ आती है? केवलादेव, केवला देवी घाना पक्षी विहार जो भरतपुर में है और भरतपुर के राजस्थान में है। आगे देखते हैं हम लोग, पक्षियों का स्वर्ग, पक्षियों का स्वर्ग केवला देवी घाना पक्षी विहार जो राजस्थान में है उसे पक्षियों का स्वर्ग कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? पक्षियों का स्वर्ग कहते हैं। फिर आगे देखते हैं हम लोग, बाघ तथा शेर रणथंभौर राजस्थान। बाघ तथा शेर रणथंभौर, रणथंभौर कहाँ पे है? र से रणथंभौर, र से राजस्थान, राजस्थान में है। बब्बर शेर एशियाई शेर कहाँ पे है? गिर राष्ट्रीय उद्यान जो गुजरात में है। बब्बर शेर को एशियाई शेर भी कहते हैं। यह गिर के राष्ट्रीय उद्यान में है और गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? गुजरात में। कहाँ पे है? गुजरात में। बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप इसे अपने सभी साथियों को शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। हमारे Facebook page E-Learning With Durgesh पे इसकी पेज उपलब्ध है और पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम पे ले लीजिएगा, वहाँ से कॉल करने की कोई जरूरत नहीं, आराम से जाइएगा, इंस्टॉल करिएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगी, थोड़ा सर्च करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, जंगली गधों का मोस्ट इंपॉर्टेंट, जंगली गधों के लिए जो अभ्यारण्य कहाँ है? कच्छ का रण जो राष्ट्रीय उद्यान है गुजरात में है। किसके लिए है? जंगली गधों के लिए है। आगे देखते हैं हम लोग, एशियाई शेरों का स्वर्ग, गिर का जो राष्ट्रीय उद्यान, जो गिर का उद्यान है उसे एशियाई शेरों का स्वर्ग कहा जाता है। बब्बर शेर का जो है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, एशियाई शेरों का स्वर्ग कहते हैं। ये बब्बर शेर का भी होगा, दोनों का होगा, ऐसा नहीं कि एक ही का होगा। आगे देखते हैं हम लोग, सफेद बाघ के लिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सफेद बाघ के लिए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो मध्य प्रदेश में है। सफेद बाघ के लिए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? मध्य प्रदेश एमपी में है। कस्तूरी मृग जिसे महामृग कहते हैं, ये दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में। किसके लिए? कस्तूरी मृग के लिए है। महामृग दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? जम्मू एंड कश्मीर में है। अब प्रश्न उठता है एक सींग वाला गेंडा, तो एक सींग वाला गेंडा कहाँ है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है। एक सींग वाला जो गेंडा है वह कहाँ पे है? काजीरंगा। कहाँ पे है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम। फिर आगे देखते हैं हम लोग, हाथी के लिए पेरियार केरल में है, मानस असम में है और बांदीपुर कर्नाटक में है, इंद्रावती छत्तीसगढ़ में। माने हाथी के लिए महत्वपूर्ण अभ्यारण्यों को देख लेते हैं। पेरियार केरल में, मानस असम में, बांदीपुर में कर्नाटक और इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट था ये, इसे एक बार आप लिख भी लीजिएगा, अगर आप लिख रहे हो तो लिख लीजिएगा, वरना इस वीडियो को एक से दो बार आप चला के देख लेंगे तो कहीं ना कहीं आपके सारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे। तैरने के लिए प्रसिद्ध काबुल लामजाओ, ये मणिपुर के लोकटक झील पर है, जो तैरने के लिए प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान है। कीम कीबुल लामजाओ कहाँ पे? मणिपुर में, मणिपुर के लोकटक झील पर। नीलगिरी मेघ बकरियों के लिए कौन से? इरावीकुलम केरल में। नीलगिरी की मेघ बकरियों के लिए इरावीकुलम कहाँ पे है? केरल में है।
फिर आगे देखते हैं, जैव विविधता के लिए शांत घाटी साइलेंट वैली कहाँ पे है? जैव विविधता के अधिकता कारण भारत का जो साइलेंट वैली कहलाता है केरल, या इसे शांत घाटी भी कहते हैं। ये प्रश्न पूछा जा चुका है। माने जितनी भी चीज़ें हम लोग पढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं ये परीक्षा में पूछे गए हैं या परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फिर देखते हैं आगे हम लोग अगले टॉपिक पे चलते हैं। पंद्रह द्वीपों से घिरा है गोल्फ ऑफ मन्नार, इसे कहते हैं मैरीन उद्यान, जो मन्नार की मैरीन उद्यान तमिलनाडु, इसे गोल्फ ऑफ मन्नार मैरीन उद्यान कहते हैं। यह पंद्रह द्वीपों से घिरा हुआ है। फिर टाइगर स्टेट, ये भी पूछा प्रश्न है, टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है, मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। फिर आगे देखते हैं, फूलों के लिए प्रसिद्ध चमोली राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए? फूलों की घाटी कहा जाता है और ये फूलों के लिए प्रसिद्ध है। ये उत्तराखंड में है, चमोली नामक जिला में, इसे चमोली राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं। इसे फूलों की घाटी के नाम से भी जाना जाता है। ओलिव रीडो, ओलिव रिडलो कछुआ तथा घड़ियाल कहाँ पे है? भीतरकनिका उड़ीसा में। कहाँ पे है? भीतरकनिका उड़ीसा में है। एक प्रश्न और यहाँ से बनता है, सबसे ज़्यादा समय तक, लंबे समय तक जीवित रहने वाले कछुए का नाम क्या है? तो इसका भी जवाब आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइएगा। पेलिकन पक्षी के लिए केलामेरू पक्षी विहार जो आंध्र प्रदेश के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। शुष्कता के लिए प्रसिद्ध डिजर्ट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? जोधपुर राजस्थान में। फिर आगे देखते हैं, मैंग्रोव वन के लिए सुंदरवन, विश्व का सबसे बड़ा वन सुंदरवन है, जो सुंदरवन डेल्टा पे है। राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल के में है और इस पे कहीं ना कहीं बांग्लादेश का भी थोड़ा सा हिस्सा है, वो सब बाद में देखने योग्य है। सिंह पुच्छ बंदर कुद्रेमुख कर्नाटक में, गिबन के लिए मानस, गिबन के लिए मानस है और सिंह पुच्छ बंदर के लिए कुद्रेमुख कर्नाटक। कुछ प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य हैं जिससे संबंधित प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं और आने की भी पूरी पूरी उम्मीद भी है, ठीक है। तो आइए देखते हैं दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पे? लखीमपुर खीरी में, उत्तर प्रदेश की पीलीभीत में है। मतलब पीलीभीत और लखीमपुर खीरी। और उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से कौन सा है, ये आप कमेंट में हमें बताइए। ये पूछा है चंद्रप्रभा राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय अभ्यारण्य, सॉरी अभ्यारण्य, चंद्रप्रभा राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ पे है? चंदौली उत्तर प्रदेश। कहाँ पे है? चंदौली उत्तर प्रदेश। लाख बहोसी पक्षी विहार कहाँ? नवाबगंज उन्नाव में है। लाख बहोसी पक्षी विहार नवाबगंज उन्नाव उत्तर प्रदेश। लायन सफारी इटावा में है। कहाँ पे है? लायन सफारी इटावा में है। राजाजी उद्यान उत्तराखंड में। राजाजी उद्यान कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। फिर आगे देखते हैं हम लोग, आगे आपका है कान्हा किसली मध्य प्रदेश में है। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में, इसे विश्व धरोहर सूची में सम्मिलित किया गया है। नंदा देवी उद्यान। महावीर राष्ट्रीय उद्यान गोवा में। महावीर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? गोवा में। फलों के लिए प्रसिद्ध क्या है? सिक्किम राष्ट्रीय उद्यान। फलों के लिए प्रसिद्ध क्या है? सिक्किम राष्ट्रीय उद्यान फलों के लिए प्रसिद्ध है। इस प्रकार इस वीडियो को आप सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। इसके बाद पेज नंबर आठ उसको हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। और तब तक के लिए अगर आपको ऑनलाइन नोट्स चाहिए तो आप हमें मंगा सकते हैं यहाँ पे ऊपर दिए गए नंबर पे। Online call, online notes, online class आदि के लिए यहाँ पे है, घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। ये सभी नोट्स आपको ऑनलाइन उपलब्ध है। ठीक, पेज की ज़्यादा वैल्यू होती है, कंटेंट की होती है। ढेर सारी किताबों पढ़ने से बढ़िया आप शॉर्ट नोट्स पढ़े तो सबसे ज़्यादा बेहतर है, जो हम एथेंटिक प्रदान करते हैं। फिर भी यदि कोई समस्या होती है, कोई त्रुटि होती है तो उसके लिए आगे हम भी देखेंगे और इसमें आशीष सर जी का सबसे बड़ा योगदान है। ठीक है, तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अन्य साथियों को। इसके बाद के टॉपिक हम देख लेते हैं। इसके बाद की आगे भी है, राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित ही प्रश्न है, तो अगर आप कहें तो पढ़ लेते हैं, वरना आगे पढ़ लेते हैं। तो इसके आगे हम पढ़ लेंगे, इसके बाद ही पढ़ लेंगे, क्योंकि नहीं तो फिर खिचड़ी टाइप का हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए लगभग सोलह पंद्रह मिनट की वीडियो हो गई, एक बार इसे देख लीजिएगा, फिर इसके बाद हम लोग आगे पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अगर आपको चाहिए तो पूरा स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको दिक्कत ना हो। अगर आपको नोट्स नहीं मिल पा रहे तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट क्लिक कर सकते हैं। ठीक, चलिए इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।